हँसी का सागर, राजू की कॉमेडी कहानी।
एक समय की बात है, गांव में राजू नाम का एक छोटे से शहर के लड़के रहते थे। राजू का दिल बड़ा ही हंसी और मुसीबतों से भरा हुआ था। एक दिन राजू को एक रहस्यमय चिट्ठी मिली, जिसमें लिखा था।
जाओ, हँसी का सागर ढूंढो और अनगिनत मजे पाओ। राजू को यह सुनकर हँसी आई और उसने अपने दोस्तों को साथ लेकर सफलता की तलाश में निकल पड़ा। सफलता की तलाश में उन्हें हँसी का सागर मिला, जो एक महाराजा के हँसी गुल्ले से भरा हुआ था। महाराजा ने राजू को एक चुटकुला कहने के लिए कहा और राजू ने सबको और राजू ने सबको हँसी से भरपूर मौका दिया। हर मिनट में एक नया मजेदार ट्विस्ट, जिसने सभी को हँसी में डाल दिया। राजू का खुद का अलग ही तरीका था किसी चीज को मजेदार बनाने का, जिससे लोग बराबरी में हंसते रहते थे।
जब महाराजा ने राजू की हंसी देखी तो उन्होंने राजू को अपने दरबार में बुलवाया और उसे अपने दरबार का राजा बना दिया। राजू ने अपनी हंसी और मजेदारी से राजा और उनके दरबार को हंसी का सागर बना दिया।
समय बीतता गया और राजा राजू ने सीखा कि हंसी ही जीवन का सबसे बड़ा राज्य है। उसने लोगों को हंसी से भरा और खुशहाल बनाने का संदेश दिया। राजा राजू ने सबको यह सिखाया कि हंसी का सागर जीवन को रंगीन बना सकता है और हर समस्या का समाधान हंसी में है।
इस कहानी का सबसे बड़ा सिख है, हंसी और मजाक में छुपा है जीवन का सबसे बड़ा रहस्य।